हाय एवरीवन, आप सबका फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। सो गाइज, आप सबको पता है कि सबसे पहले जो मैं अपने वीडियोस बनाता था ये है मेरे लाइफ का पहला कैमरा, जो कि है Canon 200D। ये कैमरा मैं पहले यूज़ करता था अपने वीडियोस बनाने के लिए, लेकिन दोस्तों अभी मैंने हाल फिलहाल में कैमरा अपग्रेड किया है और मैंने ले लिया है कैनन का 90D, जो कि देख देख सकते हो ये है कैनन का 90D। तो दोस्तों ये लेने का मेरा जो है महीना भर हो चुका है। आप लोगों का बहुत सारा कमेंट्स आता है कि आपका नया कैमरा का रिव्यू कीजिए, थोड़ा बताइए इसका क्या खासियत है, क्या आपका चेंजेस आया है। तो गाइज आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को इसका रिव्यू करूंगा, दिखाऊंगा इसका क्वालिटी कैसा है और क्या क्या इसमें एक्स्ट्रा फीचर्स है जो कि उस वाले कैमरे पे मेरा नहीं था। तो वीडियो को दोस्तों एंड तक देखते रहना और चैनल पर नहीं हो तो यार सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लेना। चलिए गाइज आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज आज की इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं बताना चाहूँगा कि देखिए जो पहला लाइफ का कैमरा होता है उसको लेने का जो खुशी होता है वो खुशी आपको कभी भी आप जब अपग्रेड करोगे, महंगा कैमरा लोगे, वो खुशी नहीं मिलेगा। ये कैमरा लेने के बाद मुझे जो खुशी हुआ था वो खुशी यहाँ पे नहीं देखने को मिला। आप दोस्तों जब आप स्मार्टफोन पे वीडियोस बनाते हो और उसके बाद अचानक से जब कैमरा पहला टाइम खरीदते हो, चाहे वो कोई भी डीएसएलआर हो, तो उसका जो क्वालिटी में डिफरेंस आता है वो गजब का हो जाता है, आप आसमान ज़मीन का फ़र्क हो जाता है सीधे मोबाइल से जब आप डीएसएलआर पे जाते हो। लेकिन दोस्तों एक कम दाम का डीएसएलआर और फिर महंगा डीएसएलआर लेते हो तो ज़्यादा जो डिफरेंस है क्वालिटी का वो आपको देखने को नहीं मिलता है। थोड़ा सा इंप्रूव हो जाता है वीडियो क्वालिटी, ऐसा नहीं है कि एकदम से पूरा आपको लगेगा कि हाँ ये कैमरा कुछ कर ही नहीं पाता तो ये बहुत ज़्यादा कर रहा है, ऐसा नहीं होता है। तो ये चीज़ आप लोगों को मैं क्लियर करना चाहूँगा कि कोई भी एक बेसिक डीएसएलआर जो होता है, अब उसके बाद जब आप महंगा डीएसएलआर लेते हो तो आपका ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। जो कि आप जब लाइफ का पहला डीएसएलआर लोगे और उससे पहले मान लीजिए आप स्मार्टफोन से वीडियोस बनाते थे तो उसमें जो डिफरेंस दिखेगा वो गजब का डिफरेंस दिखेगा। तो ये एक चीज़ आप लोगों से क्लियर करना था। चलिए आज की इस वीडियो पे इसका रिव्यू करते हैं इसके वाले कैमरे का, और आप लोगों को बताते हैं इसका क्या एक्स्ट्रा फीचर्स है, इसकी क्वालिटी भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा वीडियो बना करके कि कैसा आता है। तो चलिए वीडियो को देखते रहिए। सो गाइस अभी आप देख सकते हो पहले मैं यूज करता था ये कैनन का 200D, जो कि आप देख सकते हो कि जिस तरह का बॉडी है और जिस पे मैंने 50 mm का लेंस लगा रखा है। ये है कैनन का 200D, जो कि मैं पहले अपने यूट्यूब वीडियोस बनाने के लिए रखता था, ठीक है। अब दोस्तों मैंने नया जो लिया है वो है ये Canon 90D, ठीक है, Canon EOS 90D आप लोगों को लिखा हुआ दिख रहा है। तो इसका बॉडी जो है आप लोग देख सकते हो कि 200D से बहुत बड़ा है, बहुत ह्यूज है इसका साइज और भारी भी बहुत है, वो बहुत ज़्यादा हल्का है, ठीक है। और ये बड़ा इसका बॉडी इसलिए लग रहा है क्योंकि इस पर लेंस लगा हुआ है और इसमें विदाउट लेंस का भी जो है इतना बड़ा आपको लोग को दिख रहा है, जो कि Canon 290D का इतना बड़ा लेंस जो है, मतलब इतना बड़ा इसका बॉडी साइज है, थोड़ा भारी भी है, तो इससे भी पता चलता है कि इसमें कितना पावर हो सकता है, ठीक है। अब दोस्तों इसके साथ जो जो मुझे चीज़ें मिली है वो मैं दिखा दूँ। तो गाइस सबसे पहले मिला ये बैटरी, ठीक है, जो कि अच्छा खासा बैटरी जो है इसमें बैकअप दे देता है। अट्ठारह सौ पैंसठ एम एच का ये बैटरी है, ठीक है, ये मिला है इस कैमरे के साथ। उसके बाद गाइस इसके साथ मिला एक सिक्सटीन जी बी का मेमोरी कार्ड, ठीक है, ये रहा। और गाइज इसके साथ मिला है चार्जर। सो गाइज ये देख सकते हो, ये है वो चार्जर जिससे ये बैटरी चार्ज होता है। चार्जर थोड़ा मॉडिफाइड है, ठीक है। अगर एक बार ब्लिंक करेगा तो आप समझ जाना जीरो परसेंट बैटरी है, दो बार करने से फिफ्टी परसेंट, तीन बार करने से तो सेवेंटी फाइव परसेंट, और अगर ग्रीन लाइट यहाँ पर जलता है तो ये हंड्रेड परसेंट चार्ज हो चुका है। इसका मतलब ये है, ये इंडिकेटर था। अब दोस्तों यहाँ पर पूरे मैन जो है कैमरे की ओर आते हैं और इस पर मैं सारा कुछ अब जो है पहले लगा लेता हूँ, इसमें लेंस फिट कर लेता हूँ, ये फिफ्टी एम एम इस पर फिट कर लेता हूँ। उसके बाद आप लोग इसके बारे में डिटेल बताता हूँ इसमें क्या खास बात है। सो गाइज मैंने यहाँ पर देखिए लेंस को फिट कर दिया है फिफ्टी एम एम का इस पर, और यहाँ पर है ये इसका बैटरी लगाने का नीचे साइड पे, यहाँ पर आराम से आपका जो है बैटरी लग जाएगा। ये मैंने बैटरी लगा दिया। और मेमोरी कार्ड लगाने के लिए गाइज इस साइड में है, यहाँ पर जो है आपका मेमोरी लगता है, तो ये मेमोरी कार्ड मैंने यहाँ पर इंसर्ट कर दिया। अब दोस्तों ये देख सकते हो, सबसे पहला बात इसमें आपको मिलता है एक टच स्क्रीन डिस्प्ले जो कि टिल्ट होता है, और ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप एक यूट्यूबर हो, क्योंकि दोस्तों अगर मान लीजिए आप अकेले में वीडियो शूट कर रहे हो तो आपका फ्रंट साइड देखना ज़रूरी है। अगर फ्रंट आप नहीं देखोगे, दिखेगा नहीं, तो आप कैसे वीडियो को शूट करोगे, एंगल एंगल समझ में नहीं आएगा। तो ये सबसे पहला फीचर्स तो आप लोग समझ सकते हैं कि टिल्ट डिस्प्ले है जो कि टिल्ट हो जाता है। और गाइज़ यहाँ पर जो है सबसे पहली बात, अगर ये टिल्ट डिस्प्ले रहेगा तो आप इसमें ब्लॉगिंग भी कर सकते हो, ठीक है। बहुत कोई इस कैमरे से भी ब्लॉग करते हैं जिनको अच्छा लगता है, बट मुझे तो थोड़ा भारी लगता है, ठीक है। आप चाहो तो इसमें ब्लॉगिंग भी कर सकते हैं क्योंकि इसका स्क्रीन टिल्ट हो जाता है। और गाइज इधर देख सकते हो, यहाँ पर आपको इस साइड में जो है सबसे पहले H D M I port, ये सब जो कुछ है बेसिक सारा केबल लगाने का आपको मिल जाएगा। और यहाँ पर है गाइज माइक लगाने का और हेडफोन लगाने का, ठीक है। और यहाँ पर भी एक कोई कनेक्शन दिया हुआ है, ये देख सकते हो, पता नहीं ये क्या है, मेरे यूज़ का नहीं है। यहाँ पर सिर्फ मुझे माइक लगाने का काम पड़ता है जो कि यूजेबल चीज़ है, आपको माइक तो लगाना ही होगा आप यूट्यूब वीडियोज़ बनाते हो तो। और गाइज यहाँ पर सारा जो है आपका ये मिलता है, जहाँ से आप मैनुअल मोड में जा सकते हो, ऑटो मोड में, ए वी, सारा यहाँ पर मोड दिया हुआ है। बाकी इधर देख सकते हो ये है एक मतलब गियर टाइप का स्क्रॉलिंग बटन, जहाँ से आप सारा कंट्रोल कर सकते हो या फिर इससे भी कंट्रोल कर सकते हो। बाकी इधर स्टार्ट ऑफ ये है कैमरा का, कैमरा मोड में जाना, वीडियो मोड में जाना, बाकी इधर ऑन ऑफ। चलिए इसको ऑन करते हैं। तो गाइज़ ये देख सकते हो ये ऑन हो चुका है। तो कुछ इस तरह का ये ऑन होने के बाद आ जाता है। तो अभी देखिए ये मैनुअल मोड में है। इसके सबसे पहले I S O की I S O की बात करें तो गाइज़ इसमें जो है पंद्रह हज़ार बारह हज़ार आठ सौ का देखिए यहाँ पर मैक्सिमम I S O देखने को मिलता है। कैमरा मोड पे आपको और भी ज़्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है। कैमरा मोड पे मैं यहाँ पर आप लोगों को जाकर दिखाता हूँ, तो इसमें देख सकते हो I S O कितने का है। ये देख सकते हो गाइज पच्चीस हज़ार छः सौ का आपको मैक्सिमम I S O देखने को मिलता है, जो कि सारे कैमरेज पे नहीं होते हैं। Canon 200D में इतना नहीं है, ठीक है, इससे बहुत कम है, मुझे याद नहीं आ रहा है। तो ये I S O है। बाकी इधर फोकस, ठीक है, ये सारा कुछ आपको तो बेसिक जो भी चीज़ें मिलती है वो तो मिल ही जाता है। बाकी इधर ऑटो फोकस ऑन है, यहाँ पर मैनुअल फोकस लेंस पे ही आपका सारा कंट्रोल होता है। यहाँ पर आप स्विच को यहाँ पर टिल्ट कर प्रेस करोगे तो ये देखिए फ्लैश ऑन हो चुका है, फ्लैश ऑन करने के लिए है। बाकी इस वाले बटन से यहाँ मेनू पे जाइए, देखिए ये टच स्क्रीन बहुत ही सेंसिटिव, बहुत अच्छा वर्क करता है।
और गाइज इसमें जो है आपको 4K का सपोर्ट मिलता है, ठीक है। मैं वीडियो मोड पे जाने के बाद आप लोगों को दिखाता हूँ। तो ये देख सकते हो मूवी क्वालिटी, ये देख सकते हो 4K मूवी क्रॉपिंग। तो ये आपको 4K का फुल फ्रेम जो है यहाँ पर दिया हुआ है इस कैमरे पे, जो कि फुल फ्रेम सारे कैमरे पे नहीं होता है। बाकी इधर तो आप लोग टच स्क्रीन से सारा कंट्रोल कर ही सकते हो, सारा चीज़ें दिया हुआ है। और इसमें गाइज अगर इसकी पिक्सल की बात करें तो 32.5 पिक्सल यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है, सॉरी मेगा पिक्सल, 32.5 मेगा पिक्सल का इसमें लगा हुआ है सेंसर। तो इस तरह से दोस्तों ये गाइज ये जो है कैमरा है। बाकी आप लोग तो बेसिक चीज़ समझ सकते हो। अब चलिए ज़्यादा टाइम ना इन्वेस्ट करके इधर थोड़ा मैं दिखा दूँ तो यहाँ पर भी एक डिस्प्ले है जहाँ से आप सारा कंट्रोल कर सकते हो। बाकी ये है शटर बटन। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना लगे और इसका एक वीडियो फुटेज में दिखाता हूँ कि किस तरह का क्वालिटी आता है।
सो गाइस अभी जो आप देख रहे हो ये है नए कैमरे की क्वालिटी, जिसमें मैंने दोस्तों 50 mm का लेंस लगा दिया है और ये है कैनन का 90D जो कि मैंने सेट कर दिया है। तो अभी आप लोग जो क्वालिटी देख रहे हो ये है नए 90D का क्वालिटी। तो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा ये जो मेरा पहले का कैमरा था कैनन 200D, इससे इसमें जो क्वालिटी है ये थोड़ा सा ज़्यादा है, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा है। इसमें क्लियरिटी जो है वो ज़्यादा है, नेचुरल टाइप का इसमें क्वालिटी आता है, ठीक है। इसका एक्सपोजर ये सब सेट कर देने से अच्छा खासा इसमें वीडियो की क्वालिटी देखने को मिलता है। बाकी दोस्तों इस पर मैंने फोटो शूट करवाने के लिए एक लेंस लिया है जो कि है अट्ठारह एम एम प्लस एक सौ पैंतीस एम एम, जिससे मैं फोटो शूट कर सकता हूँ। और बाकी वीडियो की क्वालिटी तो आप लोग देख ही रहे हो, जिसपे कि 50 एम एम का लेंस मैं यूज कर रहा हूँ बैकग्राउंड को ब्लर करने के लिए। तो बाकी दोस्तों आप लोग कमेंट में बताना कि आप लोगों को क्वालिटी कैसा लगा। और दोस्तों अगर आप लोग को ये कैमरा अच्छा लगा है, अगर आपको बाय करना है तो Buying Link जो है, परचेज करने का लिंक वो डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, जाकर के वहाँ से बाय भी कर सकते हो। साथ ही दोस्तों उम्मीद करूँगा आज का ये रिव्यू वीडियो आप लोगों को पसंद आई है। आप लोगों को बहुत ज़्यादा डिमांडिंग वीडियो था ये। अगर वीडियो पसंद आई तो एक लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो या सब्सक्राइब भी कर लेना। चलिए आज के लिए इतना ही, तो जय हिंद, वंदे मातरम।